बिक्रम बेदा फिल्म का पहले दिन की कलेक्शन इंडिया की आई थी 10 करोड 58 लाक रुपे की मगर आखिरकार दुसरे दिन की बॉक्स ओफिस कलेक्शन इंडिया की क्या आई है ओफिसियल ही जिसको लेकर मैं आप लोगो इस वीडियो में बताने वाला हूँ फाइनल हेलो नमस्कार सुलागत है आपके अपने इस चैनल में बिक्रम बेदा फिल्म का आज है तिसरा दिन रबीवार बहुत बड़ा धमाल और बेसक इस फिल्म को लेकर पहले दिन की जबरदस्त कमाई के बाद दुसरे दिन की क्या रिपोर्ट सामने आई है मैंने आप लो पर इसके बारे में पोश्ट दे के जनकारी दे लिया है जिसकी कटाउट आप लोग देख रहे होंगे जिसमें ये मैंसन है 10 करोर 58 लाक रुपे की कलेक्शन पहले दिन सिर्फ इंडिया में की गई थी वहीं दुसरे दिन की जो आखड़े है वो थोड़ा जादा देखने को मिल रहा है 12 करोर 51 लाक रुपे का तो दो दिनों में ये फिल्म के जो आखड़े है 23.09 करोर का आखड़ा पार कर लिया है जिहां 23 करोर के आखड़े पार कर लिया है ये फिल्म ने सिर्फ इंडिया का रिपोर्ट है ये इंडिया का ना ग्रॉस कलेक्शन बता रहा हूं ना worldwide इसके gross collection के बारे में details दे रहा हूँ सिर्फ इंडिया का सिर्फ net collection में आप लोगो रिपोर्ट दे रहा हूँ जो बेहद लाजबाब है तिसरे दिन की box office collection को लेकर अगर बात करें इंडिया की तो इससे थोड़ा उच्छाल देखते हुए ये फिल्म की 30 दिन की कमाई अराम से 14 से 15 करोड के बीच असानी से हो जाएगी फाइनली कल इसी टाइम में आप लोगो को officially जब मिस्टर स्टरन अदरस इसके बारे में update देके जनकारी देंगे तो आप लोगो बता चल जाएगा मगर जो मैं आप लोगो पेडेक्शन बताता हूँ कि ये फिल्म इतने कमाई करेगी लम सम मतलब थोड़ा उपर नीची रहता है मगर कमाई आंकलन बाई उत्मा ही होता है वल आप लोगो मैंने कले बताया था कि आप लोग को 12-13 करोड के बीच में आप लोग को फिल्म की कमाई होगी दुसरे दिन तो आप लोग देख सकते हो 12 करोड 51 लाक रुपे की कमाई हुआ था और फाइनल रिपोर्ट आप लोग के सामने पेस है उसी तरह से मैं आप लोगों ये बता रहा हूँ कि 14-15 करोड के बीच असानी से कमाई होगा वो भी जहां तक बिक्रम बेदा फिल्म को लेकर आज के दिन तिसरे दिन और आप लोगो को कल फाइनल रिपोर्ट पता चल जाएगा वल आगे भी रिपोर्ट कई सारे आने वाले हैं तो कंटिन्यू आप लोग बने रहे बहुती लाजबाब अपडेट आएगी बिक्रम बेदा क्या फिल्म आप लोग ने देख लेगी कैसी लगी ज़रू बता दियेगा मिलते हैं अगे अगे अपडेट में जो होने वलाए बियाद इंट्रोस्टिंग काफी लाजबाब